वेलकम टो माई यूट्यूब चैनल मैं फार्मेसिस्ट कंचिन कुमार आपने चैनल में फिर से स्वागत करता हूँ आज हम लोग डिसक्स करेंगे इमुरेन के बारे में या जिसको हम लोग एजातियो प्रिन टेबलेट भी कहते हैं इस विडियो के मादे में से बलग जानेंगे इसके प्रमुक यूज। साइड़ इफेक्ट प्रिकॉसन ये सब हम लोग इसके बारे में जानेंगे यह जात्रियो परीन एक क्या है इम्मुनो सप्रेसेन ट्रग जिसका इस्तमाल हम लोग इम्मून सिस्टम को करते हैं इसको हम्मोडिफाइब हाल्ट इसको हम लोग मोडिफाइब हाल्ट है जो कि डिजीज रिम्मोनियाटइड अर्थ्रिपेज या फेल ड्रक थेरेपी को ट्रीक करता है यह एक और्टो इम्यून एन कुलागेन डिजीज सिस्टेमस लूपस आइथोमेस मैथेसमे अग्रेबिस को ट्रीट करने में भी इसका इस्तमाल करते हैं इसको कैसे लेना चाहिए इसको टेबिस का इसका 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 इस्तमाल करें यह है भी साइड इफेक्ट क्रियेट कर सकता है इसको कैसे लेना चाहिए इसको टेबिलेट या इंजेक्शन के दारा इसको लिया जाता है इसको खाने के बाद दिन में एक बार इसको ले सकते हैं वान्स डेली विद फॉड और विदट फॉड इसको एकोर्डिन टुब बेडी बॉड़ी एट किनिसर इसका इसको इसको इमजी में ले जाता है बोड़ी वेट के हिसाब से इसके में लिया जाता है ओंसेट आप एफेक्ट दो से चार विक करता है डोरेशन कापी समय तक डाइट एडवाइस कुछ भी नहीं है इस्टोरेज रूम टेंप्रेचर में रखना है बच्छों से दूरी बनाकर रखना है रूलाइट से दूर बनाकर रखना है मिस्टोज होने से कोई दिक्कत नहीं आप तुरह दो घंटे का अंदर इसको ले सकते हैं अगर आपको इसा कोई भी साइड इफेक्ट दिखाए दे रहा है मेडिसीन लेने के बाद तो आप तुरह डॉक्टर से संपर्क करके आप इसका सही इस प्रोक सेवन करते हैं एस पेसल प्रिकोसन क्या है लॉंग किड्ने प्रोब्लम नीवर प्रोब्लम या एक किसी भी प्रकार की ब्लड डिसोडर है इंफेक्ट्स है पूस्ट किंडिशन में इसका इस्तमाल बिलकुल भी ना करें प्रेग्निन ओमेंड भी आप इसको सकते हैं पस डोक्टर के देखरेक में इसको लें प्रेस्ट्र फीडिंग व्मिन भी सकते हैं बस डोक्टर से सला लेकर लें जिनकी चोटी-चोटी बच्चे उनके लिए को प्रोब्लम नहीं है साट साल से उपर उमरवालों के लिए है कि इसका है डोज को कम करके इसको लिय होना विकनेस होना अचानक ब्लीडिंग अनुज्वल ब्लीडिंग होना जॉंडिस होना रास या फीवर इसके कॉमन साइड इफेक्ट है अगर मेरी दीवी जानकारी आपको अच्छी लगी तो लाइक करना सेयर करना सब्सक्राइब करना और एक चीज़ बता रहा हूं कि कि एलो फ्यूरिनॉल या वारा पारिन या को ट्राइमॉक्साजोल या ट्राइमेत्र इन सभी मेडिसीन के साथ इसका इस्तवाल बिल्कुल भी न करें यह आपको हानी पहुचा सकता है अगर मेरी दीवी जानकारी आपको अच्छी लगी तो लाइक करना सेयर करना करना ताकि मैं आप लों के लिए अच्छी सची इंफॉर्मेटिव वीडियो लाता रहूंगा तब तक के लिए नमस्कार आपका दिन सुबहूं